हेलो एवरीवन, मैं अरविंद genuine classes में आपका स्वागत करता हूं। कल इवनिंग में मैंने एक वीडियो अपलोड की थी जिसमें आपको बताया था rajasthan university UG PG का सेशन 2020-21 का जो सिलेबस है वो डाल दिया है, वेबसाइट पर अपलोड कर दिया है। तो मैंने आपको यहाँ पर बोला था कि आप सभी मुझे कमेंट करके बताएंगे कि सिलेबस में कुछ कटौती हुई है या नहीं हुई है। तो ये मैंने आप सभी को कमेंट करने के लिए बोला था, तो आप सभी ने काफ़ी सारी मात्रा में कमेंट किया है। तो इस टॉपिक पे मैं चर्चा करने वाला हूं कि आपका सिलेबस कम हुआ है या नहीं हुआ, या आगे कम होगा या नहीं होगा, या जिस भी कोर्स का अभी तक नहीं डाला है उसमें कटौती होगी या नहीं होगी, और कैसा पेपर पैटर्न रहने वाला है, क्या सिलेबस में और कुछ चेंज होने वाला है, इन सभी बातों पे चर्चा करूंगा। साथ में आपके परीक्षा फॉर्म, आपकी परीक्षा डेट, इस पर भी चर्चा करने वाला हूं। तो पैसेंस बना के वीडियो को एंड तक देखते रहें, और जिसने अब तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया गाइस वो चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें, जिससे आने वाली सभी वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुंच जाए। आप मुझे Instagram पर फॉलो कर सकते हैं, genuine classes का ऑफिशियल Instagram है। अगर आप वहां मुझे फॉलो करेंगे तो आपके डीएम का पर्सनली रिप्लाई कर पाऊंगा। तो जैसा कि आप सभी को पता है, rajasthan university यूजी प्रथम वर्ष एग्जाम के जो फॉर्म है वो चल रहे हैं, आपके परीक्षा फॉर्म स्टार्ट हो गए हैं। 23 दिसंबर से आपके परीक्षा फॉर्म भरे जा रहे हैं। स्टेप बाय स्टेप फॉर्म कैसे भर सकते हैं, कैसे फीस जमा करानी है, कितनी फीस लगेगी, इन सब की पीडीएफ और वीडियोस में डाल चुका हूं। तो आप डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगा सभी वीडियोस का कि कैसे आपको यूजी प्रथम वर्ष का फॉर्म भरना है, तो आप भर सकते हैं। साथ ही मैं आपको इन्फॉर्म कर देता हूं कि काफ़ी बच्चों के कमेंट आए हैं कि जो रेगुलर स्टूडेंट हैं उनके फॉर्म में दिक्कतें आ रही हैं, काफ़ियों की कॉलेज शो नहीं हो रही है ऑप्शन में, और काफ़ी के रजिस्ट्रेशन नंबर भी नहीं है, कि रजिस्ट्रेशन आईडी नहीं है, कि उनका जो एडमिशन हुआ है उसकी आईडी नहीं है उनके पास में, क्योंकि डीवी उनका हुआ नहीं है, तो काफ़ी दिक्कतों का सामना करना पड़ रहा था। तो जिन्होंने अभी तक फॉर्म नहीं भरा है और मुझसे बार बार कमेंट करके बोल रहे हैं सर हमारा रजिस्ट्रेशन नंबर कहाँ मिलेगा, तो आप अपनी कॉलेज से कॉन्टैक्ट करें। डीवी के लिए भी कॉलेज से कांटेक्ट करें और रजिस्ट्रेशन नंबर के लिए भी आप कॉलेज से कांटेक्ट करें। और अभी आप बोलेंगे सर विंटर वेकेशन चल रहे हैं तो क्या अभी कॉलेज में आपकी जो रजिस्ट्रेशन नंबर है वो मिलेंगे नहीं मिलेंगे? तो अगर मैं संगठा कॉलेजों की बात करूं या सरकारी गैर सरकारी सभी कॉलेजों की बात करूं, तो rajasthan university के सभी कॉलेजों की अगर मैं बात करूं यहां पर, तो आप कांटेक्ट करके पता करें, या तो आप मैसेज करके या कॉल करके पता करें, या किसी स्टूडेंट से आप पूछ सकते हैं, आपके जो दोस्त वहां पर पढ़ते हैं कि भाई छुट्टी चल रही है नहीं चल रही है, या आपके जो फॉर्म है वो भरे जा रहे हैं नहीं भरे जा रहे हैं वहाँ पर, मतलब रजिस्ट्रेशन नंबर आपको दिया जा रहा है नहीं दिया जा रहा, तो ये सारी चीज़ें आप वहाँ पर पूछ सकते हैं। काफ़ी कॉलेज ऐसी हैं जो अभी भी डीवी करवा रही हैं, तो जिनका डीवी नहीं हुआ है, जिनका डीवी चल रहा है, वो अपनी कॉलेज से कॉन्टेक्ट करें। तो एक तो डीवी के लिए, एक रजिस्ट्रेशन नंबर के लिए, इन दोनों टॉपिक के लिए आप कॉलेज से कॉन्टेक्ट करें, कॉलेज से बात करें। क्लियर है? ठीक है। तो अब मैं यहाँ पर बात करूंगा आपसे कि आपके जो परीक्षा फॉर्म स्टार्ट हुए हैं उसके बाद में आपके दो दिन बाद में ही एकेडमिक कैलेंडर भी जारी कर दिया, जो बच्चों के लिए बहुत ज़्यादा शॉकिंग न्यूज हो गई कि अचानक से कैसे एकेडमिक कैलेंडर जारी हो गया rajasthan university का, जिसमें आपकी एग्जाम डेट भी घोषित कर दी। यूजी प्रथम वर्ष की बात करूं तो यूजी प्रथम वर्ष की जो एग्जाम डेट है वो है आपकी एक मार्च से आपकी एग्जाम स्टार्ट हो रही है। वहीं सेकेंड ईयर फाइनल ईयर की बात करूं तो आपकी एग्जाम पच्चीस मार्च से स्टार्ट हो रही है।
तो ये एग्जाम डेट देख के बच्चों के मन में भय उत्पन्न हो गया और थोड़ा डर भी लग गया कि भाई दो महीने बचे हुए हैं ओनली जनवरी और फरवरी, और सर हमारी एग्जाम मतलब कि आ गई है, दो महीने बाद हमारी एग्जाम होनी है और हमने कुछ नहीं पढ़ा है, अभी तक हमने बुक परचेज नहीं करी, हमारी ऑफलाइन क्लासेज नहीं चल रही हैं, हमारी कॉलेज बंद है, हमारा सिलेबस का कुछ अता पता नहीं है। और उसके बाद में सब बच्चे परेशान हो गए, लगातार कमेंट आ रहे हैं वीडियोज़ पे कि सर क्या करें क्या नहीं करें। तो भाई क्या करें क्या नहीं करें, तो मैं बता रहा हूँ आपको कि दो दिन बाद में ही आपका सिलेबस की अपडेट आ गई, यानी कल ही इवनिंग में सिलेबस अपलोड कर दिया। तो ये दो दिन के अंतराल में बहुत सारी चीज़ें हो रही हैं। पहले आपके परीक्षा फॉर्म आए, उसके बाद में आपका एकेडमिक कैलेंडर जारी हुआ, मतलब आपकी एग्जाम डेट आई, और उसी के बाद में, उसी के दो दिन बाद में आपका जो सिलेबस है वो भी अपलोड हो गया। अब सिलेबस अजीब ही डाल दिया है rajasthan university ने बिल्कुल ही। अभी ओनली आर्ट्स फैकल्टी का सिलेबस डाला है और आर्ट्स फैकल्टी में भी एमए के जितने भी सब्जेक्ट एमए के हैं उसका सिलेबस डाला है। वहीं मैं बात करूं आपके यूजी यानी BA first year, BA second year और बीए फाइनल ईयर का या पास कोर्स ऑनर्स दोनों का ही जो सिलेबस है वो डाल दिया है। अब जो सिलेबस अपलोड किया है उसमें मैंने भी देखा और आपसे भी मैंने पूछा, तो आप सभी बच्चे कमेंट करने कि सर बिल्कुल भी कम नहीं हुआ है सिलेबस, जो लास्ट सेशन में था वही सिलेबस पूरा का पूरा है। तो ये बहुत बड़ा मुद्दा बन चुका है एक तरह से सिलेबस का, क्योंकि अभी सिर्फ आर्ट्स फैकल्टी का सिलेबस आया है, यानी आर्ट्स स्ट्रीम के कोर्सेज का बीए का भी सिलेबस आया है, बीएससी बीकॉम का जारी नहीं हुआ। लेकिन जब बीए में कोई कटौती नहीं है तो हम ये सोच सकते हैं कि आप आपके बीएससी के सिलेबस में भी और आपके बीकॉम के सिलेबस में भी कटौती नहीं होगी, ये आप सोच सकते हैं, क्योंकि जब बीए के सिलेबस में कटौती नहीं हुई तो बीएससी और बीकॉम के सिलेबस में भी कैसे कटौती होगी। तो आप सभी टेंशन में आ गए कि सर हमें पांचों पांचों यूनिट पढ़नी पड़ेगी, सर हम फिजिक्स की पांच यूनिट कैसे करें, सर हम केमिस्ट्री की कैसे करें, मैथमेटिक्स की कैसे करें, सर ये हम कैसे कर पाएंगे, सिलेबस तो पूरा का पूरा ही डाल दिया है, कुछ भी हटाया नहीं है, कुछ भी कम नहीं किया, सर ये दो महीने में कैसे कंप्लीट होगा। तो बहुत ज़्यादा टेंशन सर पे आ गई है, बिल्कुल ही फैक्ट है ये भी मैं मैं भी खुद खुद महसूस कर सकता हूं कि यार दो महीने आपके पास में और दो महीने में आप कैसे सिलेबस को कंप्लीट करेंगे। तो rajasthan university को सोचना चाहिए या राजस्थान सरकार को सोचना चाहिए कि दो महीने में सिलेबस कैसे कंप्लीट होगा गाइस। वहीं दूसरी तरफ, एक तरफ तो बिल्कुल कटौती नहीं करी है सिलेबस में, दूसरी तरफ खबरें आ रही थी जो आपके शिक्षा मंत्री हैं, उस शिक्षा मंत्री भंवर सिंह भाटी वो बयान दे रहे थे कि सिलेबस कम होगा, हम संपर्क में हैं यूजीसी से, एमएचआरडी डिपार्टमेंट से। तो भाई क्या हुआ, सिलेबस तो आपने अपलोड कर दिया है और सिलेबस में बिल्कुल भी कटौती नहीं हुई है, कुछ भी परसेंट, दस परसेंट भी सिलेबस में कटौती नहीं है। जो लास्ट सेशन का सिलेबस था सेम वैसा का वैसा ही डाल दिया है। हंड्रेड नंबर का आपका जो भी पूरा जो मार्क्स है वो भी पूरे के पूरे ही हैं, बिल्कुल मार्क्स में भी कोई अलग नहीं किया है, पेपर पैटर्न में भी कुछ चेंज नहीं है, और आपके यहाँ पर जो यूनिट है वो भी पाँच के पाँच ही है, ऐसे नहीं कि तीन यूनिट कर दी दो यूनिट कर दी, उतने के उतना ही सिलेबस है, उतने ही टॉपिक है, कुछ भी कम ज़्यादा नहीं किया है, मतलब सिलेबस बिल्कुल कम नहीं किया। और दूसरी तरफ आप बोल रहे हो कि हम सिलेबस कम करेंगे, हम संपर्क में हैं, तो क्या हुआ, एक तरफ आपने एग्जाम डेट घोषित कर दी है, दो महीने बाद में हमारी एग्जाम है, दूसरी तरफ आपने सिलेबस भी कम नहीं किया और आपने खुद ने बोला भी था कि हम सिलेबस को कम करेंगे। तो अब देखना होगा क्या अपडेट आती है, क्या बीएससी बीकॉम के सिलेबस भी सेम होता है, क्या उसमें भी कटौती नहीं होती है। तो अब ये हो सकता है कि आप मांग करें कि सभी से कि सिलेबस को बिल्कुल कम किया जाए, क्योंकि दो मंथ में आपका सिलेबस कंप्लीट नहीं होगा। काफी बच्चे लगातार कमेंट कर रहे हैं कि सर आप झूठ बोल रहे हो, मार्च में एग्जाम नहीं है, लेकिन कतई ऐसा नहीं है भाई, क्योंकि स्कूल ओपन नहीं है तो क्या स्कूल के फॉर्म नहीं भरे जा रहे, कि स्कूल की एग्जाम डेट नहीं आई। स्कूल दसवीं बारहवीं की जो बोर्ड परीक्षा है, आरबीएससी बोर्ड ने उसकी एग्जाम डेट घोषित कर दी है कि पंद्रह मई के बाद में आपकी एग्जाम होगी। तो rajasthan university का जब कैलेंडर जारी हुआ है उसमें भी एक मार्च आपकी एग्जाम डेट दे रखी है, एक मार्च आपकी यूजी फर्स्ट ईयर की एग्जाम होगी और पच्चीस मार्च से आपकी सेकेंड ईयर फाइनल ईयर की होगी। वो इसलिए क्योंकि अभी सेकेंड ईयर फाइनल ईयर के एग्जाम फॉर्म भरे नहीं गए, और वो भी क्यों नहीं भरे गए आप सभी को पता है, अभी तक रिजल्ट नहीं आया, लास्ट सेशन का रिजल्ट नहीं आया क्योंकि आपको प्रमोट किया गया था। फर्स्ट ईयर वालों को सेकंड ईयर में प्रमोट किया गया है, सेकंड ईयर वालों को फाइनल ईयर में प्रमोट किया गया है, और प्रमोट का रिजल्ट अभी तक आया नहीं। वैसे हम अनुमान लगा रहे थे कि इस वीक के अंदर आ जाएगा, लेकिन अभी आया नहीं है, शायद विंटर वेकेशन आ गया, इस वजह से आपका रिजल्ट घोषित नहीं किया जा रहा है। लेकिन बहुत जल्दी आपका जो यहाँ पर रिजल्ट है वो घोषित किया जाएगा और जल्दी से ही आपके जो परीक्षा फॉर्म है वो भी स्टार्ट हो जाएंगे यूजी सेकेंड ईयर के और फाइनल ईयर के। तो आपका जो यहाँ पर एग्जाम डेट है वो घोषित हो चुका है। आप खुद ऑफिशियली वेबसाइट पर जाएं, वहां पर अपना एकेडमिक कैलेंडर डाउनलोड करें और फिर देखें कि उसमें क्या मेंशन। वहीं मैं बात करूं rajasthan university पीजी एडमिशन के बारे में, तो पीजी एडमिशन की डेट अब एक्सटेंड नहीं होगी। लास्ट डेट थी पच्चीस तारीख और शायद विंटर वेकेशन के बाद में आपकी जो फर्स्ट मेरिट लिस्ट है वो भी आ जाएगी। एक्सपेक्टेड कट ऑफ की मैं बात बार बार बात करता हूं, लेकिन मैं नहीं बना सकता क्योंकि अभी मैं नहीं बना पा रहा हूं वीडियो। उसका रीजन है, रीजन ये है कि अभी मैं समराइज नहीं कर पा रहा सारी चीज़ों को, क्योंकि एक आपका एंट्रेंस बेस के अकॉर्डिंग आपका जो मेरिट लिस्ट थी वो निकलती थी, और अब आपका जो मेरिट बेस हो रहा है एडमिशन, तो मेरिट बेस में आपकी परसेंटेज के आधार पर आपका एडमिशन होगा। तो परसेंटेज कितनी क्या जा सकती है उसके लिए मुझे थोड़ा समय लग रहा है। मैं काफ़ी प्रोफेसर से चर्चा कर रहा हूँ, बातें कर रहा हूँ कि सर कितना क्या रह सकता है, कितनी क्या कट ऑफ जा सकती है। तो जैसे ही मैं एक अप्रोक्सीमेटली कट ऑफ पे पहुंचूंगा तो बहुत जल्दी मैं आपको वीडियो बना के बता दूंगा। अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगी, वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें। धन्यवाद। वहीं आप मुझे सजेस्ट करें कि rajasthan university की जो अब मैं नेक्स्ट वीडियो बनाऊंगा वो किस टॉपिक पे होनी चाहिए, आपको क्या जानना है क्या नहीं जानना, आप मुझे सजेस्ट करें और ज़्यादा से ज़्यादा कमेंट करें इस वीडियो पे।